नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VRHFACTS. दोस्तों, मुझे पता है कि वीडियो तो आप देखते हो पर सब्सक्राइब नहीं करते हो। प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर देना, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं आपके लिए डेली एक अच्छी वीडियो ला सकूँ। चलिए चलते हैं अपनी वीडियो पर। आज हम आपको Pakistan के परमाणु मिसाइलों के बारे में डिटेल में बताएंगे, क्योंकि आपको भी पता होना चाहिए कि आपके पड़ोसी देश के पास कौन कौन सी परमाणु मिसाइलें हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने Pakistan को दुनिया का सबसे खतरनाक देश में से एक बताया था। उन्होंने कहा था कि Pakistan के पास बिना किसी सुरक्षा के परमाणु हथियार हैं। दोस्तों, ये वही अमेरिका है जो भारत के विरोध के बावजूद Pakistan को ए एफ सिक्सटीन विमानों के अपग्रेडेशन के लिए 450 मिलियन डॉलर डील की है। इतना ही नहीं, आजकल अमेरिका के अधिकारी Pakistan को बाढ़ सहायता के नाम पर जमकर चंदा भी दे रहे हैं। इसके बावजूद Pakistan को परमाणु हथियार पूरी दुनिया के लिए चिंता का कारण बने हुए हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि Stockholm International Peace Research Institute की रिपोर्ट के अनुसार Pakistan के पास भारत से ज्यादा परमाणु बम है, लेकिन फायर पावर के मामले में भारत अपने पड़ोसी देश से कई गुना आगे है। सुरक्षा विशेषज्ञों का मानना है कि भारत की प्रतिरोध क्षमता Pakistan से ज्यादा है। इसके साथ ही निगरानी की क्षमता और पलटवार करने की क्षमता भी काफी ज्यादा। अपने परमाणु हथियारों को एडवांस करने में काम कर रहा है। ऐसे में ये भी जानना जरूरी है कि Pakistan के पास कितने और कौन-कौन से परमाणु हथियार है और उनकी कितनी रेंज है। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि Pakistan का परमाणु कार्यक्रम कब शुरू किया गया था। Pakistan का परमाणु कार्यक्रम जो है 1956 में शुरू हुआ। इस साल Pakistan ने एटॉमिक एनर्जी कमीशन बनाया। 1960 में जनरल अयूब खान ने अपने शासनकाल में डॉक्टर इशरत ए एच उस्मानी को एटॉमिक एनर्जी कमीशन का अध्यक्ष नियुक्त किया। उस्मानी ने Pakistan के परमाणु कार्यक्रम की शुरुआत की और कई प्रोग्राम चलाए, जिसमें देश के वैज्ञानिकों को विदेश में ट्रेनिंग के लिए भेजा गया। 1965 में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने एक प्रसिद्ध लाइन बोली थी जो अभी भी बोली जाती है, अगर भारत बम बनाता है तो हम घास या पत्ते खा लेंगे, भूखे भी सो जाएंगे, लेकिन हम अपना बम बनाएंगे, हमारे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है। लेकिन उसी साल अमेरिका ने Pakistan को हथियारों की आपूर्ति पर प्रतिबंध लगा दिया था। 1982 में तक Pakistan ने अमेरिका को बेहद कम सैन्य सहायता मिली। दोस्तों, मैं बता दूं कि बाद में अफगानिस्तान से सोवियत संघ को खदेड़ने के लिए अमेरिका और Pakistan करीब आ गए और भारत के परमाणु हथियारों का डर दिखाकर Pakistan ने 28 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे में पहला परमाणु परीक्षण किया। इस दौरान Pakistan ने 28 मई से लेकर 30 मई के बीच कुल 6 परमाणु परीक्षण किए और ये सब सफल होने का दावा भी किया। अब मैं आपको Pakistan की 9 मिसाइलों के बारे में डिटेल से बताऊंगा जो कहते हैं कि ये एडवांस परमाणु मिसाइलें हैं। नंबर 1 पर आती है Abdali missile. ये एक सुपरसोनिक स्पीड से उड़ने वाली शॉर्ट रेंज की बैलिस्टिक missile है। ये सतह से सतह पर मार करने वाली missile की रेंज 290 किलोमीटर बताई जाती है। ये missile साल 2002 में Pakistan सेना में शामिल है। इस missile को Pakistan के Space Research Commission and Design ने डेवलप किया है। Abdali missile का वजन 750 किलोग्राम है। इसकी लंबाई 9.75 मीटर और मोटाई 5.6 मीटर है। इसकी लंबाई 9.7 मीटर है और मोटाई 0.5 मीटर है। ये missile अपने साथ 500 किलोग्राम का nuclear वारहेड लेके जा सकती है। दोस्तों, नंबर दो पर आती है Ghaznavi missile. Ghaznavi missile भी एक हाइपरसोनिक missile है। इसकी मारक क्षमता 290 किलोमीटर तक है। ये अपने साथ 700 किलोग्राम तक का एक्सप्लोजर परमाणु विस्फोटक लेकर उड़ सकती है। ये missile 2004 में Pakistan सेना में तैनात। इसका नाम ग्यारहवीं शताब्दी के मुस्लिम तुर्क नेता मोहम्मद गजनी के नाम पर रखा गया है। Pakistan सेना में आर्मी स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड के पास इसका कमांड है। गजनी missile के Pakistan के नेशनल डेवलप कॉम्प्लेक्स ने डिजाइन और डेवलप किया है। Ghaznavi missile का वजन पाँच ग्राम है और यह 9.64 मीटर लंबी और 0.99 मीटर मोटी missile है। Pakistan का दावा है कि इस missile की मैक स्पीड 30 मैक तक की है। दोस्तों, अगली missile जो है वो शाहिनी वन है। शाहिनी वन जो है कि शॉर्ट रेंज की बैलिस्टिक missile है। ये missile 750 किलोमीटर तक मार करने में सक्षम है। इसकी लंबाई 12 मीटर है। इस missile को भी Pakistan के नेशनल डिफेंस कॉम्प्लेक्स ने डिजाइन और डेवलप किया है। शाहिनी वन को भी 1999 में बनाया गया था। अगली missile Shaheen 2 है। Shaheen 2 Pakistan की मीडियम रेंज बैलिस्टिक missile है। इसकी मारक क्षमता 1500 से लेकर 2000 किलोमीटर है, जहां अपने साथ ये 700 किलोमीटर तक का विस्फोटक लेकर जा सकती है। Shaheen 2 की लंबाई 7.2 मीटर की है और चौड़ाई 1.4 मीटर की है। इस missile का पहला प्रदर्शन मार्च 2000 में किया गया था। अगली missile Shaheen 3 है। Pakistan का दावा है कि ये परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम है। इसकी रेंज 2750 किलोमीटर है। और ये मैं आपको बता दूं कि ये कहते हैं कि ये भारत के चेन्नई शहर तक को निशाना बना सकती है। ये इस missile के बारे में आप 9 मार्च 2015 में परीक्षण किया गया था। Pakistan ने शाहीन missile 3 का विकास भारत की अग्नि 3 के जवाब में बताया था। अगली missile का नाम गोरी वन है। गोरी वन की रेंज 1500 किलोमीटर तक की है। ये अपने साथ 700 किलोग्राम तक का विस्फोटक लेके जा सकती है। इसे Pakistan, उत्तर कोरिया और ईरान ने मिलकर बना 1980 में बनाना शुरू किया था। उन्नीस सौ अट्ठानवे में इसका पहला परीक्षण किया गया और 2003 में इसे सेना में शामिल कर लिया गया। ये missile 700 ग्राम का nuclear वारहेड और 1500 किलोमीटर दूर तक लेकर जा सकती है। अगली missile Babur missile है। Babur missile एक Cruise Missile से नाम से जानी जाती है। ये Pakistan सेना में शामिल पहली Cruise Missile है। इससे Pakistan के nuclear वारहेड से लैस किया जा सकता है। ये missile 700 किलोमीटर की दूरी तक मार कर सकती है। Babur वन का वजन 1500 किलोग्राम है और ये 6.2 मीटर लंबी और 5.52 मीटर चौड़ी है। इसे जमीन पर स्थित किसी भी लॉन्च प्लेटफॉर्म से लॉन्च किया जा सकता है। अगली missile Ra'ad missile है। Ra'ad missile भी एक Cruise Missile है। ये Pakistan की पहली एयर लॉन्च Cruise Missile है। ये भी परमाणु वारहेड के अलावा पारंपरिक वारहेड के साथ हमला कर सकती है। इसे इसे इस्तेमाल Pakistan की वायुसेना करती है। अगली और last missile Babur three submarine launch ballistic missile है। Babur थ्री Pakistan की पहली under water submarine launch ballistic missile है। ये मध्य दूरी तक मार करने वाली सबमरीन Cruise Missile है। इसे जमीन या पानी के नीचे समुद्र प्लेटफॉर्म से फायर किया जा सकता है। इस missile का पहला परीक्षण 2005 में किया गया था। माना जाता है कि इस missile को 2010 में Pakistan की सेना और 2018 में Pakistan की नौसेना में सर्विस में ला चुकी है। Babur थ्री की रेंज 450 किलोमीटर बताई जाती है। ये missile 990 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से उड़ सकती है। दोस्तों, आपका इन मिसाइलों के बारे में क्या कहना है कमेंट करना। और कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको कंट्रीज वाइज बताया था कि 2022 में किस देश के पास कितने परमाणु हथियार हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मेरे चैनल पर वो वीडियो मिल जाएगा, उसे देख लेना। और मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक कर देना। जय हिंद।